गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि जियाओ अब उन फॉक्स के बच्चों को पढ़ाने के लिए मान जाता है। अब आगे जहां इस एपिसोड की शुरुआत में जियाओ मिस युआन से कहता है, वैसे क्या आप अपनी कल्टीवेशन की प्रैक्टिस के बारे में मुझे कुछ बता सकती हैं? जिस पर युआन कहती है, क्या तुम इन बच्चों के टीचर बनने के लिए तैयार हो गए हो? अब यह सुन जियाओ कहता है कि वैसे तो मैं उतना योग्य नहीं हूँ एक टीचर बनने के लिए, पर मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। जिस पर मिस युवान कहती है कि मुझे तुमसे एक क्वेश्चन पूछना है कि बताओ दुनिया की सबसे बड़ी चीज क्या है? जिस पर जियाओ कहता है कि कुछ लोग सोचते हैं कि सबसे बड़ी चीज भाग्य होती है, तो कुछ लोग पावर्स को सबसे बड़ा मानते हैं, पर मेरे हिसाब से सभी चीजों में कोई ना कोई लिमिट होती है। पर मेरी नजर में सिर्फ परिवर्तन ही एक ऐसी चीज है जो हमेशा चलती रहती है नेचर के हिसाब से। अब यह सुन युवान की सोल को किसी तरह की क्वेश्चन का आंसर मिल जाता है और वो समझ जाती है। तभी अब युवान इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए जियाओ को थैंक्स कहती है और कहती है कि जहाँ तक मेरी कल्टीवेशन प्रैक्टिस की बात है तो मैं इसमें तुम्हारी पूरी तरह से मदद करने के लिए तैयार हूँ, इसलिए अब से हम एक दूसरे के अच्छे दोस्त हैं। जिसके बाद वो वहाँ से जाते जाते एल्डर फॉक्स से कहती है कि जियाओ को किताबों वाले रूम में लेकर जाएं। जिसके बाद फॉक्स एल्डर जियाओ को लेकर किताबों वाली रूम में आ जाती हैं, जहां अब जियाओ एक बुक को देखते हुए फॉक्स एल्डर से कहता है, ये बुद्धा स्क्रिप्चर्स क्या हैं? जिस पर फॉक्स एल्डर उसे बताते हैं कि हमारा फॉक्स क्लैन शुरुआत में झैंगजू टेम्पल के पास रहता था, लेकिन वहाँ के टेम्पल को ग्रैंड मास्टर होंग ने डिस्ट्रॉय कर दिया, पर हमने उन किताबों को वहाँ से बचा यहाँ ले आया। जिसके बाद एल्डर फॉक्स वहाँ से दो किताबों को बाहर निकाल जियाओ को देते हुए कहते हैं कि ये दोनों किताबें ड्रैगन राजवंश की स्टार्टिंग के समय की हैं, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल किताबें हैं, लेकिन बड़े दुख की बात है कि इन दोनों किताबों पर बैन लगा दी गई थी। अब यह सुन जियाओ कहता है कि मुझे डर है कि मैं इन दोनों पावरफुल किताबों को अकेले प्रैक्टिस नहीं कर पाऊंगा। अब यह सुनकर एल्डर फॉक्स कहते हैं, लगता है तुम मिस युवान की बातों को नहीं समझे। पर तभी इतने में ही वहाँ फॉक्स जाओ जाओ जियाओ के लिए खाना लेकर वहाँ आते हुए उससे कहती है कि सिस्टर युवान ने तुम्हें इन्हीं दोनों बुक्स की प्रैक्टिस करने को कहा था। तभी अब जियाओ उस चिकन के पीस को अपने हाथों में उठा कहता है कि यह दुनिया कड़वाहट की जहर से भरी हुई है और अगर मुझे इस दुनिया के लोगों को दूसरी दुनिया में लेकर जाना है तो मुझे खुद को काफी ज्यादा मजबूत बनाना होगा। तभी जियाओ उस बुक की टेक्निक को वहाँ प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देता है। पर तभी इसी तरह से कुछ देर प्रैक्टिस करने के बाद वहाँ वो फॉक्स जाओ जाओ आ जाती है और जियाओ को प्रैक्टिस करता देख उससे कहती है, मुझे लगता है आपको सही से प्रैक्टिस कराने के लिए एक मास्टर की जरूरत है।
और वहाँ जियाओ को प्रैक्टिस करते समय थोड़ा चोट भी लग गया था। अब यह देखकर जाओ जाओ उससे इसके लिए दवाई लगाने को कहती है, पर तभी हम देखते हैं कि दवाई का नाम सुनते ही जियाओ को अपनी पास्ट की बातें याद आने लगती हैं। जहाँ उसकी मॉम की काफी ज्यादा तबीयत खराब होने की वजह से जियाओ उन्हें दवाई दे रहा होता है, पर यह देख मिस झाओ उसे उस दवाई को नीचे गिरा देती है और कहती है, हमारे यहाँ नौकरानियों को दवाई नहीं दिया जाता है। दवाई ना मिलने की वजह से उसकी मॉम की हालत काफी ज्यादा खराब होने लगती है और यह देखकर जियाओ काफी ज्यादा रो रहा होता है। तभी इधर ये सारी बातें जियाओ जाओ जाओ को भी बता रहा होता है, जो सुन जाओ जाओ काफी ज्यादा सैड हो जाती है और कहती है, मुझे पता चल चुका है कि तुम इतनी हार्ड प्रैक्टिस क्यों करना चाहते हो, पर मुझे लगता है इसमें तुम्हें मेरी हेल्प की जरूरत है। जिसके बाद जाओ जाओ जियाओ को वहाँ एक बुक को दिखाते हुए उससे कहती है कि कल्टीवेशन की प्रैक्टिस करने के लिए हमारी दुनिया में बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन तुम उन सभी को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, पर मुझे उनमें से तुम्हारे लिए पैगोड़ा टेक्निक काफी अच्छी लग रही है और इस टेक्निक को जियाओ की मॉम भी यूज किया करती थी। तभी अब जाओ जाओ वहाँ शांति से बैठकर इस कल्टीवेशन को प्रैक्टिस करने की सही मेथड बता रही होती है कि तुम्हें सबसे पहले अपने सोल को कल्टीवेट करना होगा और फिर तुम्हें अपनी फिजिकल बॉडी को भी। जिसके बाद जाओ जाओ जियाओ को सोल कल्टीवेशन करके दिखाती है, जहां हम देखते हैं कि उसकी बॉडी से उसकी सोल अब बाहर आ जाती है और एक फॉक्स गर्ल में चेंज हो चुकी होती है। अब यह देखकर जियाओ काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। जिसके बाद जाओ जाओ की सोल जियाओ को अपने साथ बाहर आने को कहती है, जहां अब बाहर आने के बाद जाओ जाओ की सोल उससे कहती है कि हम बस रात के टाइम ही अपने सोल फॉर्म में बिना अपनी जगह से हिले काफी दूर तक यात्रा कर सकते हैं, पर हमें सूरज की रोशनी से डर लगता है, इसलिए हम दिन में सोल फॉर्म में कहीं नहीं जा सकते। तभी अब जाओ जाओ की सोल जियाओ को वहाँ से उठाकर कहीं ले जाने की कोशिश कर रही होती है, पर जियाओ के इतना भारी होने की वजह से वो वहीं उसके ऊपर ही गिर जाता है, जिस कारण जाओ जाओ को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है। तभी अब जियाओ वहाँ उठकर बैठ जाता है और जाओ जाओ से कहता है, मुझे यह सब उतनी अच्छे से समझ में नहीं आया, तो क्या तुम मुझे फिर से यह सब बता सकती हो? जिस पर जाओ जाओ उससे कहती है कि सबसे पहले तुम्हें नहा कर एक जगह पर शांति से बैठना होगा, उसके बाद तुम्हें तीन स्टेप को लगातार प्रैक्टिस करनी होगी और मुझे अपनी सोल को कल्टीवेट करने में लगभग तीन महीने का समय लगा था। अब यह सुनकर जियाओ कहता है कि यह स्टेप तो काफी ज्यादा मुश्किल है, जिस पर जाओ जाओ कहती है कि तुम बिना इसकी प्रैक्टिस किए इस स्टेप को काफी मुश्किल कैसे बोल सकती हो। तभी अब कुछ देर बाद जियाओ एक जगह पर शांति से बैठकर अपनी सोल को कल्टीवेट करने की प्रैक्टिस कर रहा होता है, जैसे कि जाओ जाओ ने उसे बताया था।
तभी अब जियाओ अपने माइंड के अंदर देखता है कि वो एक बहुत ही बड़े पैगोड़ा के ऊपर अपनी मॉम के साथ खड़ा है। तभी अब वो जैसे ही उस पैगोड़ा से नीचे कूदने की कोशिश करता है, वैसे ही वो इधर देखता है कि अब उसने अपनी सोल को कल्टीवेट कर लिया है, पर वैसे ही वहाँ काफी तेज हवा चलने लगती है और जियाओ अपनी सोल बॉडी को नहीं संभाल पाता, जिस कारण वो उड़कर दूर जाने लगता है। पर तभी वहाँ जल्दी से जाओ जाओ आकर उसकी सोल को पकड़ उसकी बॉडी में डाल देती है, जिसके बाद जियाओ जाओ जाओ से कहता है कि अभी मैं काफी ज्यादा डर गया था, मुझे ऐसा लगा जैसे अब मेरी सोल बॉडी सीधा हेवन में ही जाकर रुकेगी। जिस पर जाओ जाओ उससे कहती है तुम्हें अभी काफी ज्यादा प्रैक्टिस करने की जरूरत है और तुम्हें अपनी सोल बॉडी को डिफेंड करना भी सीखना होगा। जिसके बाद जाओ जाओ वहाँ से एक अगरबत्ती को जला जियाओ को स्मेल करा देती है, जिस कारण हम देखते हैं कि जियाओ की बॉडी से फिर से उसकी सोल बाहर आ जाती है। तभी अब जाओ जाओ भी अपनी बॉडी से अपनी सोल को बाहर निकाल देती है, जिसके थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि जियाओ अब बाहर अपनी प्रैक्टिस कर रहा होता है। यह देखकर जाओ जाओ उसे आवाज लगाते हुए कहती है कि मुझे लगता है आज के लिए तुमने काफी ज्यादा प्रैक्टिस कर ली है, इसलिए चलो अब अपनी बॉडी में वापस आ जाओ। अब यह सुनकर जियाओ अपनी बॉडी में वापस आ जाता है। तभी दूसरी तरफ हम उसी बर्फ वाली जगह पर कुछ खतरनाक बीस्ट के साथ कुछ लोगों को आते हुए देखते हैं और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.